Hello children, in previous lectures we have seen what is evaporation. ठीक है, now we will see how does evaporation cause cooling. ठीक है, evaporation कहीं हो रहा है तो कूलिंग इफेक्ट क्यों आ रहा है हम ये देखेंगे। ठीक है, now see क्या होता है, suppose this is your liquid, ये आपके सर्विस सरफेस के मॉलिक्यूल्स हैं, हम हीट नहीं कर रहे हैं, कुछ नहीं कर रहे हैं। ठीक है, अब देखो इसे इवेपोरेट होने के लिए, ये जो मॉलिक्यूल्स हैं यहाँ पे, इनको इवेपोरेट होने के लिए थोड़ी सी एनर्जी एब्जॉर्ब करनी पड़ेगी। ये अपना फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ब्रेक करेंगे और ये वेपर्स में कन्वर्ट हो जाएँगे। ठीक है, नाउ आपका सराउंडिंग का टेम्परेचर सपोज टी है। ठीक है, आपके यहाँ पे जो टेम्परेचर है वो टी है। अब देखो क्या होगा, जो ये मॉलिक्यूल है इसको एनर्जी एब्जॉर्ब करनी है तो वो सराउंडिंग से एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा, सराउंडिंग से हीट एनर्जी लेगा, अपने बॉन्ड्स ब्रेक करेगा और इवेपोरेट हो जाएगा। क्योंकि ये सराउंडिंग से हीट एनर्जी एब्जॉर्ब कर रहा है, ले रहा है, तो ये जो टेम्परेचर है टी, ये डिक्रीज हो जाएगा। ठीक है, फॉर एग्जांपल अगर ये 35 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर था और यहाँ पे ये सारे मॉलिक्यूल्स ने हीट एनर्जी एब्जॉर्ब की और चले गए, तो ये जो टेम्परेचर है क्या पता 33 डिग्री सेल्सियस आ जाए, 32 डिग्री, ये जो पास का, बिल्कुल पास का टेम्परेचर की बात कर रहे हैं। ठीक है, तो देखो ये जो साइड की सराउंडिंग जो एरिया है वहाँ पे इसने कूलिंग, इवेपोरेशन प्रोसेस ने कूलिंग कॉज की। ठीक है, हम लोग देखते हैं अब ये, yes, in an open vessel, ये open vessel, the liquid keeps on evaporating. अब देखो फर्स्ट वाली लेयर चली गई तो सेकंड लेयर के मॉलिक्यूल्स अब सरफेस वाले हो गए, अब वो लेते रहेंगे, वो चले जाएँगे, फिर नेक्स्ट वाले सरफेस के मॉलिक्यूल हो जाएँगे। ठीक है, the particles of liquid absorb energy from the surrounding. अब इनको इवेपोरेट होने के लिए सराउंडिंग से एनर्जी एब्जॉर्ब करनी पड़ती है to regain the energy loss during evaporation. ठीक है, अब ये एनर्जी एब्जॉर्ब करते हैं और ये इवेपोरेट हो जाते हैं, तो आपका जो टेम्परेचर है, सराउंडिंग से एनर्जी किसी ने ली, this absorption of energy from the surrounding makes the surrounding cool. ठीक है, इस पैराग्राफ में ये बोल रहा है कि वो जब चले गए तो यहाँ पे लॉस ऑफ एनर्जी आई, उसको रीगेन करने के लिए वो एनर्जी एब्जॉर्ब करते हैं। ठीक है, आपको पता होना चाहिए कि एनर्जी एब्जॉर्ब कर रहे हैं तभी वो इवेपोरेट हो पा रहे हैं। ठीक है, तो वो दोनों चीज़ें एक ही है, आप कैसे भी समझिए। ठीक है, तो कूलिंग कैसे कॉज होती है, it absorb the energy from the surrounding and the surrounding जो है आपकी उसका टेम्परेचर डिक्रीज हो जाता है because the energy is being absorb from there. वहाँ से एनर्जी किसी ने एब्जॉर्ब की है तो उसका टेम्परेचर डिक्रीज हो जाता है। This is how evaporation cause cooling. ठीक है, अब हम देखते हैं What happens when you pour some acetone? Acetone आपका होता है नेल पॉलिश रिमूवर, ठीक है। आप जैसे ही एसीटोन ले लो या परफ्यूम ले लो, ठीक है, जैसे ही आप अपने हैंड पे जैसे ही एसीटोन या परफ्यूम पोर करते हैं तो आपको कैसा फील होता है, ठीक है। पॉज करो वीडियो जल्दी से, या तो एसीटोन अगर आपके, अ, पास है नेल पॉलिश रिमूवर तो आप वो थोड़ा सा एक ड्रॉप अपने हाथ पे डालेंगे, पाम पे डालेंगे, या फिर आप थोड़ा सा परफ्यूम या डीओ जो भी है अपने हाथ पे स्प्रे करेंगे, ठीक है। द पार्टिकल गेन, अब आपको, आप देखो इसको आप देखोगे तो आपको फील होगा कि ये आपको कूलिंग, अ, इफेक्ट दे रहा है, आपको ना हाथ पे ठंडा ठंडा लगा, ठीक है। एक बार देखिए हमें कैसा क्यों हुआ। Suppose this is your the surface of your palm, ये ठीक है आपका हाथ है, ये आपका पाम का सरफेस है। अब देखो यहाँ पे जो आपने एसीटोन या आपने परफ्यूम डाला है, ये जो लिक्विड होते हैं, जो एसीटोन और, अ, परफ्यूम है, ये वॉलेटाइल लिक्विड होते हैं। वॉलेटाइल वो लिक्विड होते हैं जो जल्दी वेपराइज हो जाए, ठीक है, ऐसे लिक्विड जो जल्दी उड़ जाए, पेट्रोल वॉलेटाइल लिक्विड आपका, ठीक है, केरोसिन वॉलेटाइल लिक्विड है आपका, एसीटोन वॉलेटाइल लिक्विड है, जल्दी से ये इवेपोरेट हो जाते हैं, ठीक है। इनका जो आपका बॉइलिंग पॉइंट है बड़ा कम है, ठीक है। अब देखो क्या होता है, यहाँ पे जो मॉलिक्यूल था उसे एनर्जी चाहिए थी, उसके पास है दो ऑप्शन, या तो वो सराउंडिंग यहाँ से एटमॉस्फेयर से ले, उसके पास एक और ऑप्शन है कि वो आपकी पाम से एनर्जी ले। हमारी जो बॉडी टेम्परेचर होता है वो सराउंडिंग से हमेशा थोड़ा ज़्यादा रहता ही है, ठीक है। तो देखो आपका, आपका जो बॉडी टेम्परेचर है उसकी वजह से ये आपके बॉडी से एनर्जी लेगा, ये आपके हाथ से एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा। अब आपके हाथ से किसी ने एनर्जी एब्जॉर्ब की तो आपको हाथ पे कैसा लगेगा, कूल लगेगा, ठीक है। तो देखो क्या हो रहा है, the particle gain energy from your palm, इस ये पार्टिकल ने एनर्जी आपके पाम से ली और सराउंडिंग एंड इवेपोरेट, या तो वो सराउंडिंग से लेगा, लेकिन हमें ठंडा क्यों लग रहा है पाम पे, क्योंकि इसने पाम से एनर्जी ली, और surrounding and evaporate causing palm to feel cool. Okay, now see, after a hot sunny day people sprinkle water on the roof और ओपन ग्राउंड, ठीक है। बहुत ज़्यादा धूप जब हो जाती है तो आपने देखा होगा कि अपने, अ, सामने या अपने छत पे, रूफ पे लोग पानी, शाम को पानी डालते हैं, है ना। तो ऐसा क्यों करते हैं? So try to answer it, pause the video and try to answer is, answer this.
हम्म, ओके, देखो ऐसा क्यों होता है? The large latent heat of vaporization of water helps to cool the hot surface. अब ये, ये क्या हुआ एक बार देखें। देखो ये आपका हाउस है, ये उसकी रूफ है, ठीक है। सन की वजह से ये बहुत ज़्यादा गर्म हो गई है, हीट हो गई है, ठीक है। अब देखो क्या हुआ, आपने इसके ऊपर वाटर स्प्रिंकल किया, वाटर आपने स्प्रिंकल किया यहाँ पे, देखो अब वाटर जो इवेपोरेट हो रहा है, तो देखो वाटर यहाँ पे स्टेट चेंज कर रहा है अपना, तो स्टेट चेंज कर रहा है तो लिक्विड से गैस में कन्वर्ट हो रहा है, लिक्विड से वेपर्स में कन्वर्ट हो रहा है। तो उसको कितनी एनर्जी चाहिए वाटर को लिक्विड से वेपर में कन्वर्ट होने के लिए? स्टेट चेंज करना है, तो स्टेट चेंज करना है मतलब लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन जितनी एनर्जी चाहिए, है ना। देखो लिक्विड जो है उसको आप वेपर्स में चेंज कर रहे हैं, आपको पता है जब स्टेट चेंज होता है तो उस टाइम जो एनर्जी होती है, एनर्जी एब्जॉर्ब की जाती है, उसे हम लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन बोलते हैं। तो देखो क्या हुआ, ये जो वाटर था यहाँ पे, जब ये लिक्विड से वेपर्स में चेंज हो रहा है तो ये latent heat of vaporization of water जितनी एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा, कहाँ से करेगा? इस रूफ से, और इवेपोरेट हो जाएगा। अब इस रूफ से किसी ने एनर्जी एब्जॉर्ब की है तो ये रूफ को कैसा फील होगा? ये रूफ का टेम्परेचर डाउन आ जाएगा और आपका जो रूफ है वो कूल हो जाएगी। I hope this is clear. Okay, now see the next one is, can you cite some more example from your daily life where we can feel the effect of cooling due to evaporation? तो आप सोचो इवेपोरेशन की वजह से हमें कूल लगता है, ऐसे कौन कौन से एग्जाम्पल हैं? पॉज करो, सोचो। हम्म, देखो आप जब स्वेटिंग होती है आपको और आप तुरंत आप फैन के नीचे जाते हैं तो आपको कितना कूल कूल लगता है। क्या आप इसको कोरिलेट कर सकते हैं इवेपोरेशन से? पॉज करो और जल्दी से कोरिलेट करके वापस आओ। देखो जो आपकी बॉडी है इसके ऊपर जो वाटर मॉलिक्यूल है ये आपकी बॉडी से एनर्जी एब्जॉर्ब करेंगे, आपकी बॉडी से एनर्जी एब्जॉर्ब करेंगे और वेपर्स में कन्वर्ट हो जाएँगे। अब आपकी बॉडी से किसी ने एनर्जी एब्जॉर्ब की है तो आपकी बॉडी तो कम टेम्परेचर पे आ गई ना, और आपकी बॉडी कम टेम्परेचर पे आई तो आपको कूलिंग इफेक्ट होगा। ओके, हम्म, आप ऐसे ही बहुत सारे एग्जाम्पल भी सोच सकते हैं। Okay, now let's move.
Our next question is, why should we wear cotton clothes in summer? Cotton cloth हम समर में क्यों पहने? आप बचपन से पढ़ते आए हो, in winter we wear woollen cloth and in summer we have to wear cotton clothes. Why? देखो, during summer we perspire, perspire मतलब we sweat, है ना, हम स्वेटिंग करते हैं more because of the mechanism of our body which keeps us cool. और क्यों हम स्वेटिंग करते हैं? ताकि हमारी बॉडी का टेम्परेचर हम मेंटेन कर पाएँ, है ना। We know that during evaporation the particle of the surface of the liquid gain energy from the surrounding. अभी तक आपको समझ में आ चुका है कि इवेपोरेशन के ड्यूरेशन में जब इवेपोरेशन हो रहा है तो जो पार्टिकल हैं वाटर के वो सरफेस से एनर्जी एब्जॉर्ब करते हैं, ठीक है, और इसकी वजह से कूलिंग इफेक्ट क्रिएट करते हैं और body surface and change into vapours, और फिर वेपर्स में चेंज हो जाते हैं। देखो, the energy, heat energy equal to the latent heat of vaporisation. अब देखो, जो भी इवेपोरेशन हो रहा है ना, हर इवेपोरेशन में आप लिख सकते हैं कि जो वाटर है उसने कितनी एनर्जी एब्जॉर्ब की, लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन जितनी एनर्जी एब्जॉर्ब की, क्योंकि लेटेंट हीट का ही मतलब क्या है कि जब आपका लिक्विड से गैस में चेंज हो रहा है तो ये जो स्टेट चेंज करने के टाइम पे एनर्जी चाहिए उसको लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन बोलते हैं, ठीक है। अब देखो आपका इवेपोरेशन में क्या हो रहा है, आपका इवेपोरेशन में भी तो लिक्विड से हम गैस में चेंज कर रहे हैं, लिक्विड से वेपर में चेंज कर रहे हैं, तो कितनी एनर्जी चाहिए होती है हमें, लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन जितनी एनर्जी चाहिए होती है। तो देखो, the heat energy equal to latent heat of vaporisation is absorb from the body leaving the body cool. तो इवेपोरेशन में ये तो बिल्कुल सिंपल बात हो गई, कहीं पे भी इवेपोरेशन का क्वेश्चन आएगा आप देखेंगे कि कहाँ से एनर्जी एब्जॉर्ब हो रही है और कहाँ पे कूलिंग इफेक्ट दे रहा है। अब देखो कॉटन का कहाँ यहाँ पे नाम आया। So see, cotton being a good absorber of water, अब कॉटन बहुत अच्छी तरह वाटर एब्जॉर्ब करता है, it helps in absorption of the sweat, ठीक है। तो अब ये वाटर एब्जॉर्ब करता है तो हमारा स्वेट बहुत जल्दी कॉटन एब्जॉर्ब कर लेगा। And exposing it to the atmosphere for easy evaporation, और हमारी बॉडी से वो लेके कॉटन, ये हमारी बॉडी है उससे लेके कॉटन यहाँ पे आपका एनवायरनमेंट में एक्सपोज करेगा। अब ये जो एनवायरनमेंट से यहाँ से जब ये वेपर्स में कन्वर्ट होना है आपके वाटर में, वेपर, वाटर को, तो वो कहाँ से एनर्जी लेंगे, वो आपके यहाँ पे जो एयर है ना, ये आपकी स्किन और आपके कॉटन क्लोथ के बीच में एयर या आपकी बॉडी पे जो है, यहाँ से आप ये एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा और वेपर्स में कन्वर्ट होगा। और कितनी एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा, लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन जितनी एनर्जी। हर, हर जगह जहाँ पे भी इवेपोरेशन हो रहा है एनर्जी हमेशा कितनी एब्जॉर्ब होगी, latent heat of vaporisation, latent heat of vaporisation जितनी एनर्जी एब्जॉर्ब होती है, ठीक है। तो कॉटन बहुत अच्छी तरह एब्जॉर्ब करता है हमारा जो स्वेट है और उसको एक्सपोज कर देता है एनवायरनमेंट में। अब एनवायरनमेंट में एक्सपोज हो गया तो इवेपोरेशन जल्दी जल्दी होगा, इसलिए हम लोग समर्स में कॉटन क्लोथ वियर करते हैं। Okay, I hope this is clear. So now the last topic, why do we see water droplet on the outer surface of the glass containing ice cold water? तो आप लोग वीडियो पॉज करके आप सभी एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। This is हम्म, आपको क्या करना है, आपको एक ग्लास लेना है, उसमें आइस क्यूब्स डालने हैं और उसको थोड़ी देर रख दो। और आप सबने ऑब्जर्व किया हुआ है कि इसके पास बाहर वाटर ड्रॉपलेट्स, ये आपका जो ग्लास है ना वो बाहर से गीला हो जाता है, है ना। तो हम ये देख रहे हैं ऐसा क्या होता है, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ उल्टा हो रहा है, देखो यहाँ पे वाटर बन रहा है, तो इवेपोरेशन का कुछ उल्टा होता हुआ दिख रहा है। अभी तक तो वाटर कन्वर्ट हो रहा था वेपर्स में, अब यहाँ पे कहीं से हवा से वाटर वेपर कन्वर्ट हो गई वाटर में, है ना। तो इवेपोरेशन का कुछ उल्टा हो रहा है। देखो ये आपका ग्लास है, इसमें आइस क्यूब है, ठीक है, ये आपकी आइस क्यूब्स हैं, हम्म, सॉरी ये सर्कल बन गए थे, ये क्यूब्स हैं। अब देखो क्या है आपके एनवायरनमेंट में, आपके जो एटमॉस्फेयर में, हमें पता है एयर में वाटर वेपर है। हम्म, आपकी जो एयर है वो कंटिन्यूसली मूव कर रही है, ये भी हमें पता है। जब ये कंटिन्यूसली मूव कर रही है तो सपोज ये वाला जो वाटर वेपर है वो जैसे ही मूव करते हुए इस ग्लास को टच करेगा, इस ग्लास को जैसे ये टच करेगा ना, तुरंत क्या होगा, अब बताओ इस ग्लास और इस वाटर वेपर में कौन हायर एनर्जी पे है, किसका टेम्परेचर ज़्यादा है, जल्दी गेस करो। इस ग्लास के अंदर आइस है, तो आपका जो ये पार्टिकल है ना, इसका टेम्परेचर ज़्यादा है, आइस का टेम्परेचर कम है। इसका टेम्परेचर ज़्यादा है तो हीट एनर्जी कहाँ से कहाँ फ्लो करती है, हायर टेम्परेचर से लोअर टेम्परेचर की तरफ, ठीक है। अब देखो जैसे ही ये यहाँ पे टच हुआ तो इससे एनर्जी फ्लो होके ग्लास के अंदर चली गई। अब ये जो वेपर स्टेट में था इसकी एनर्जी कम हुई है, है ना, और कितनी कम हुई है, लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन जितनी कम हो गई है। तो ये देखो ये वेपर के स्टेट में था, एनर्जी इसकी कम हुई है, तो पहले जितना घूम रहा था अब ये कम घूमेगा, रिस्ट्रिक्टेड रहेगा क्योंकि एनर्जी कम हुई, और ये वेपर से वाटर के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। अब ऐसे ही यहाँ पे बहुत सारे पार्टिकल्स यहाँ पे आके इकट्ठा हो जाएँगे और आपके सब मिलके एक वाटर ड्रॉपलेट बना लेंगे, ठीक है। और आप देखेंगे कि थोड़ी देर बाद आपका जो अंदर के वाटर का जो टेम्परेचर है, जो पहले बहुत चिल्ड था, ठीक है, आइस की वजह से, अब वो थोड़ा हाई हो रहा है, अब वो इतना ठंडा नहीं हुआ है। क्यों? क्योंकि जो भी पार्टिकल आ रहा है वो इसको एनर्जी दे के हुए जा रहा है। जो भी वाटर वेपर का पार्टिकल आ रहा है सबने इसको एनर्जी दी, तो इसका टेम्परेचर तो हाई होगा ना, थोड़ा बढ़ता जाएगा ना।
ठीक है, तो let's see. Let us take some ice cold water in a tumbler. Soon you will see some droplets, water droplets on the outer surface of the tumbler. The water vapor present in air, अब क्या हो रहा है, जो water vapor air में present है, on coming in contact with the cold glass of water, जैसे ही cold glass of water के contact में आ रही है, loses energy, अपनी energy lose कर देती है और किस में convert हो जाती है, liquid state में, which we see as water droplet. और इस process को बोलते हैं condensation. Condensation is cooling down of water vapor. ठीक है, तो ये condensation is opposite, is opposite of evaporation. Evaporation, अब ये वीडियो ख़त्म हो गई है, आप इसमें अब सोचेंगे कि इवेपोरेशन में हमारा कहाँ से क्या कन्वर्ट कहाँ हो रहा था और कंडेंसेशन में कहाँ से क्या कन्वर्ट हो रहा है। Okay, next video will be dealing with the question answers.